चलो ये सब कह रहे हैं कि काम नहीं हुआ।
हाँ, काम कैसे नहीं हुआ?
और आप
सब हुआ। सैटेलाइट हॉस्पिटल है, कॉलेज है,
अरे सैटेलाइट हॉस्पिटल हो गया, में आज सुविधा नहीं है ना, तो एम्बुलेंस है नहीं डॉक्टर है
अरे कॉलेज है, अरे सुविधा तो अभी तो सुविधा होने
अरे वो कहीं
नहीं कोई सुविधा ही
वाली,
हाल तो नींव
नहीं है।
अभी तो सुविधा है।
भरी दी है भाई की बात है जनता हकीकत है,
जनता जो हकीकत होगी वो
हमें तो जा पूरे विधानसभा में बीजेपी है।
जनता माने तो कोई भेड़ दी रुपया 5 आवे कोनी, माने कोई दिव्य दी रुपया 5 आवे कोनी, मारवा दे तो एकरा पर जी रुझान है।
ओक्यू मार्केट है,
ओ मथानिया मार्केट है, कंडी माता रे मंदिर मुख्य मंदिर है।
अबार में ओसियां विधानसभा क्षेत्र रे मथानिया गांव रो महीनो और मथानिया गांव रो महीने अबार चुनावी काई चर्चा चल रही है, वीडियो आप साथ शेयर करूं। और राम राम सा।
राम राम सा, राम राम।
ओसियां में काई माहौल है? इन लोग कह रहा है कि इन बार कांग्रेस और बीजेपी में सीधी टक्कर होने में बड़ो रोचक मुकाबलो है।
हाँ बिल्कुल रोचक मुकाबला है। पहले तो कहीं है तो यूं संता भाई बागी उम्मीदवार खड़ा होगा और कैसे होगा, नहीं अब तो सीधा मुकाबला है एकदम 100% भैराराम जी और भारतीय जनता पार्टी की जो जीत है श्योर सीट है। जब भी बागी उम्मीदवार खड़ा होता है तब थोड़ा धड़कन में रहती है, बाकी सीधी टक्कर में तो बीजेपी ही निकलती है।
नहीं तो लारला चुनाव में बीजेपी क्यों नहीं आई, कारण काई?
एक थोड़ा बागी उम्मीदवार के वजह से और कुछ कोई खामी की वजह से थोड़ा हो गया है, और बाकी उम्मीदवार ही खड़ा होने से ही तो थोड़ी मतलब दिक्कत आती है, बाकी ऐसी कोई दिक्कत नहीं है।
नहीं तो पहले कौन खड़े हो गए तो ये समीकरण बिगड़ गया?
थोड़ा मतलब जैसे महेंद्र सिंह जी खड़े हुए थे उसकी वजह से थोड़ा।
लेकिन महेंद्र सिंह जी ने तो कांग्रेस पार्टी को छोड़ के खड़े हुए थे और घाटा बीजेपी को हुआ।
तो वो अरे वो ऐसा है कि तो राजपूत समाज थोड़ा क्या है कि मतलब थोड़ा आजकल थोड़ा हो जाता है जातिवाद वगैरह, तो क्या है कि थोड़ा उस तरफ वोट, हाँ SC ST वगैरह थोड़ा मतलब वोट इधर उधर मतलब हो गए हैं।
मारवाड़ में ये थोड़ा बहुत चलता है। नहीं तो आप जो कह रही हो कि इन बार भैर जी रो मामलो ठीक है, तो इरो काई कारण है या जनता रो काई मूंड है? जनता भैर जी ने वोट देनी क्यों चाहे, कांग्रेस ने वोट आप कह रहे हो नहीं दे, तो इरो काई कारण है?
इनो कारण एक ही है कि जी की वर्तमान जी की विधायक है ना, तो एक तो इनका क्या है कि जो हर वर्ग हो चाहे समाज हो, इन प्रति लगाव नहीं है। और इन्होंने जितना भी जैसे ये बोलती है मैं कड़कई से करूंगा, आजकल कड़कई भाई साहब चलती नहीं है। आज हर क्षेत्र में सेवक बन के काम करना पड़ता है। आज देखो मोदी जी सेवक बन के काम कर रहे हैं, जो आगे बढ़ाएंगे तो न्यून से ही चलता है।
लेकिन ये तो दिव्या जी मदेरना तो ये कहता है ना कि कड़कई करती हूँ तो मैं रिश्वत नहीं लेती हूँ, तो ये बात कितनी?
नहीं नहीं नहीं, अरे आम जनता त्रस्त है और हर इतना डिपार्टमेंट, चाहे पुलिस प्रशासन हो, चाहे बिजली महकमा हो, चाहे कोई भी महकमा हो, बिल्कुल भ्रष्टाचार से इतने लुप्त हो गए। चाहे महिलाओं को देख लो, चाहे कुछ भी देख लो, कोई पैसे बिगड़ तो कोई काम ही नहीं होता है। और पुलिस वाले हैं तो भी खुली छूट दे रखी है, आज किसी का काम नहीं हो रहा है, चाहे पैसे बिना तो कोई काम ही नहीं हुआ इस राज्य के अंदर, तो भ्रष्टाचार के अलावा कोई काम ही नहीं है। और जो अगर जो ये कोई स्कीम निकालते हैं तो उनके पीछे ऐसा जो कोई योजना निकालते, जैसे अभी ने इन्होंने कोई सारी निकालती योजना निकाली है तो कि ये योजना के पीछे एक योजना और निकालते हैं कि ये मतलब लागू नहीं हो, ऐसी योजना निकालते हैं कि ये मतलब लागू नहीं होना चाहिए।
अच्छा,
इन्होंने एक निकाला था 3 लाख रुपया हम के जो दूधरू पशु है उनको मुफ्त में ब्याज में देंगे 3 साल तक। तो उनके पीछे ऐसे रीजन, भाई दूधरू पशु है तो उनके पीछे निकाल दिया गया दूध बेचने के डेयरी वालों को लिखा के लेके आओ, तो वो कहाँ से लिखा के दूध है, मूल्यांकन कर दिया डॉक्टर पशु चिकित्सक को और लिख के दे दिया कि भाई इनके घर के पशु है और दूधरू है, तो फिर आप उनको क्यों रोक रहे हो? जैसे 2500 लोगों ने आवेदन किया और 8 लोगों को मिला सिर्फ, ओनली फॉर। ये कितनी, और कहते हैं हम बिजली माफी कर रहे हैं, टैक्स बढ़ा दिया, सारा इनकम कर दिया और लाइट बंद कर दी, तो फिर ना कौन कहाँ से मुफ्त हो गई? आज मैं तो वोल्टेज नहीं है और मोटरें जल गई।
कौन सी योजना है जो कांग्रेस को इस बार नुकसान पहुंचाएगी?
सबसे बड़ी भारी बिजली किसानों की बिजली इतने त्रस्त हो गए। पहले देखो थोड़ा सा भगवान पहले ठीक था, फिर थोड़ा भगवान भी रूठ गए, फिर ये पीछे कांग्रेस बहन तो जबरदस्त हालात खराब कर दी, बिजली नहीं, बिजली है तो वोल्टेज नहीं, और किसान ऊपर से 40-40, 50-50 हजार का नुकसान हो गया, उसकी केबल जल गई, मोटर जल गई, ट्रांसमीटर जल गया, तो वो समय पे नहीं देते थे। इसी वजह से किसान इतने तरस है। फिर कहते हैं कि हम सब्सिडी घटाया नहीं। मैं बता दूं, 1 हेक्टेयर के अंदर मिनी फुहारा देते हैं तो उनके अंदर 1 क्विंटल प्लास्टिक कम कर दिया उन्होंने, तो बड़ा नहीं, 1 क्विंटल प्लास्टिक का कम से कम 15,000 रुपये लगते हैं, तो सब्सिडी इन्होंने घटा दी ना 15 से 15,000 रुपया। ऐसे ऐसे करके इन्होंने लूप।
लेकिन कांग्रेस तो ये कह रही है कि चिरंजीवी जो योजना है, ये योजना हमें वापस सरकार लेके आ जाएंगे।
कैसे चिरंजीवी योजना, किसको लाभ मिला चिरंजीवी योजनाओं का? सिर्फ एक हॉस्पिटलों को भ्रष्टाचार बढ़ाने के अलावा कोई इसको फायदा नहीं मिला। जो ओरिजिनल है वो उनको तो मिलता नहीं है। एक चिरंजीवी योजना
की बात है सा, जनता हकीकत है,
जनता जो हकीकत होगी वो कहेगी,
हमें तो साहब पूरे
जनता माने तो कोई
जनता जो हकीकत
विधानसभा में बीजेपी है।
भेंट दी रुपया 5 आवे कोनी, माने कोई दिव्य दी रुपया 5 आवे कोनी, मारवा दे तो एकरा पर जिकी
होगी वो बोलेगी।
ओक्यू मार्केट है
रुझान है ओ मथानिया मार्केट है, करणी माता रे मंदिर मुख्य मंदिर है।
योजना के नाम पे सिर्फ एक योजना चल रही है, बाकी आम जनता को तो कोई फायदा है नहीं।
क्या?
करण पसंद नहीं है, रामा समाज पसंद है।
अच्छा,
हाँ,
काम तो होता रहेगा, करता रहेगा।
काई पसंद नहीं है?
मतलब इनको कोई भी किसी में मिजाज आ जाए ना, वो इनको पसंद नहीं है। सरल स्वभाव वाला आदमी चाहिए।
प्रेम घाटी पटा ले मारवाड़ा लोग, प्रेमू घाटी पटा लिए करे मारवाड़ा लोग, इन वास्ते इन्हें मारवाड़ कहवे।
यहाँ
मारवाड़ो जावे जन साऊ बतलाई दे, रे मेन मार्केट होई दे तिवरी चौरायो जोधपुर निकलो नहीं सा जन इन्हें फाटकू लोग इतना त्रस्त होएड़ा है कि किन्नी पूछ लो के जोधपुर हेंगू दुविधा वाली सड़क की एक आ है, इन बात हेंगू बढ़िया सड़क आई दे, हेंगू खराब सड़क आई दे, एक कौम नहीं हुई है।
बाकी मार्केट आई है, इन पछे राम जी नाम है। उसके अलावा हकीकत आपको देखनी है तो आप हरिओम मार्केट जाके देख लो, वहाँ आपको स्थिति पता चल जाएगी।
दिल्ली जैसा हाल है, दिल्ली जैसा हाल है। अगर सुबह से शाम अगर आदमी बैठ जाए तो उसको सांस की बीमारी हो जाए।
मरनो पड़े 2-3 महीना मोन रेगुलर बैठ दे रोड माथे की काम नहीं हो। 5 साल मोन कोई आन ही नहीं संभालिया। उन 5 साल पहले बैठ दिन हल्लो कहो देना रोड आई तक बैठ दी बनवई, बाकी रोड पूरी देख लो। आ सफाई हुई थी कि बाजार वाला भेड़वन कराओ, कोई दूजो नहीं करावे।
ऐसा है बाबूजी, दोनों का टकराव पूरा है और जो जनता चाहेगी उसको समीकरण मिलेगा और दोनों का भविष्य अच्छा है। मेरे हिसाब से दोनों अच्छे हैं,
क्या क्या मामला है इस बार? अब ये कह रहे हैं कि सीधी टक्कर है, सीधी टक्कर में भैर जी मजबूत है।
दोनों मजबूत दोनों ही है। दोनों को अरे यार दोनों पार्टी को
अरे नहीं साहब, पता ही पता नहीं केड़ा मजबूत है सर।
मजबूत कोई कटी नहीं है सर।
संघर्ष करना पड़ेगा।
देखो
कांग्रेस दोनों पार्टियों को संघर्ष करना पड़ेगा।
एक बात सब आप आपरी बात है।
आपने
आप
नहीं, संघर्ष कहाँ करना पड़ेगा?
बीजेपी नहीं है, मैं बोलता हूँ बीजेपी नहीं है, हाँ कांग्रेस ही है।
वो तो कह रहे हैं हम तो सोते सोते जीत जाएंगे।
देखो ते बीच बोलो इरो मतलब यूं नहीं अन क्यों दो
हाँ
नहीं नहीं, वो तो
बात,
नहीं तो
कह रहे हैं हम तो सोते
नहीं, हम तो बोलते हैं कांग्रेस ही है और कांग्रेस ही है।
मैं मन मैं कहना तो क्या
दोनों पार्टी को टकराव है और मेहनत भरपूर करनी पड़ेगी।
मतलब ज्यों ए कहवे भैर जी एक तरफा निकली आ बात, एक तरफा नहीं निकली।
नहीं निकलेगा, नहीं निकलेगा, नहीं निकलेगा, मैं बोलता हूँ नहीं निकलेगा, ये पक्का बात।
मतानी हूँ पिछली साल 1500 वोट हूँ दिव्य जी आगे आन हमके 3000 वोट बैठ दिया आगे रहेला, इनमें कोई फर्क नहीं है।
अरे तुम क्या बोल रहे हैं? आपने
पर 3000 फूल कमल खिलेला हर एक बूथ हूँ।
बोला आपकी टक्कर है और मैंने बोला मेरी टक्कर, उसमें कोई फायदा नहीं है।
भाई की जगह टक्कर, तू तो खड़े को
आपको मेहनत करनी पड़ेगी और कांग्रेस जीतेगी।
भाई का टक्कर, तू तो खड़े को नहीं है।
मेहनत करे
अरे खड़ा नहीं, कार्यकर्ता जो कार्यकर्ता है उसको मेहनत करनी पड़ेगी।
आपकी टक्कर कहाँ पर है? आप तो कहीं खड़े नहीं हो।
ये खाली ऊपर ऊपरी बोलते हैं बाकी।
चलो ये सब कह रहे हैं कि काम नहीं हुआ और आप कह रहे
हाँ, काम कैसे नहीं हुआ? सब हुआ। सैटेलाइट हॉस्पिटल है, कॉलेज आया,
तो हालो एक मिनट, हालो कटे काम बताओ।
अरे सैटेलाइट हॉस्पिटल हो गया, सैटेलाइट में आज सुविधा नहीं है ना, तो एम्बुलेंस है नहीं,
अरे कॉलेज है, अरे सुविधा तो हो जाए। अभी तो सुविधा
अरे वो कहीं हाल
डॉक्टर है नहीं।
होने वाली है, अभी तो सुविधा होएगी ना, अभी आते जाते ही सुविधा जाएगी क्या?
तो नींव भरी दी है भाई, ये होयो कहीं है। अरे वो 10 किलो लायो पर मैडम जी
अरे
ये
10 किलो तो नाम ही कौन ले कटी।
देखो आप क्या कह रहे हैं, कहेंगे जाने के बाद सुविधा होगी, ये बोल रहे हैं।
अरे क्या बोल रहे?
आप।